हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। जो भी साथी हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लें ताकि हमारी हर इम्पोर्टेंट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे स्टॉक के बारे में जिसमें पिछले कई महीनों से ज़बरदस्त जो है तेज़ी जारी है, बट आज जो है इस कंपनी में लोअर सर्किट जो है हमें देखने को मिला है। तो डिटेल में जानेंगे कि क्या अब ये स्टॉक में आगे कितनी करेक्शन हो सकती है और क्या करेक्शन जब इस स्टॉक में होगी, जब ये आपको लोअर प्राइस पे मिलेगा, तो क्या हमें इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं Alstone Textiles के बारे में। देखिए दोस्तों, ये जो स्टॉक है, अगर आप इसके पिछले छः महीने की परफॉर्मेंस देखोगे तो आप देख सकते हैं छः महीने में ये स्टॉक जो है 1900% जो है इस स्टॉक ने रिटर्न्स कमा कर दिए हैं। वहीं अगर आप एक साल का चार्ट देखोगे तो एक साल में भी आप देख सकते हैं, एक महीने में आप देखोगे तो एक महीने में ये जो स्टॉक है 128% जो है इतने के रिटर्न्स दे चुका है। पिछले पाँच दिन में आप देखोगे तो आज का दिन अगर हम छोड़ दें तो लगातार जो है इस स्टॉक में अपर सर्किट्स का जो खेल था वो लगातार चल रहा था। तो अब हम देखते हैं कि क्या ये स्टॉक अभी और कितना नीचे जा सकता है। तो देखिए दोस्तों, मैं तो पहले भी आपको पता ही होगा, अगर आपने हमारे चैनल पर इस स्टॉक के बारे में पहले भी वीडियो देखी होगी तो मैंने उस वीडियो में भी आपको दो से तीन बार अपने चैनल के माध्यम से आप सभी को बताया था कि आप इस कंपनी में अभी इन्वेस्ट ना करें, क्योंकि ये एक भागती ट्रेन थी। इस कंपनी में जैसा आपको पता ही है कि ये जो कंपनी है स्टॉक स्प्लिट और इसके अलावा बोनस जो है दोनों चीज़ें एक साथ देने जा रही है। तो इस वजह से भी स्टॉक में काफ़ी ज़बरदस्त तेज़ी थी। और उससे भी बड़ी बात जो है, इस कंपनी में जो ऑपरेटर्स गेम है वो काफ़ी ज़्यादा चल रही है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये जो कंपनी है, अगर आप इस कंपनी के छः महीने के रिटर्न्स देखोगे तो 1900% के रिटर्न्स हैं। बट वहीं अगर आप इस कंपनी के बिजनेस को देखोगे और इस कंपनी के जो नंबर्स हैं और इसके जो अदर पैरामीटर्स हैं, अगर आप उनको देखोगे तो वहाँ से ये चीज़ बिल्कुल भी कहीं इसका मैच नहीं होता है, क्योंकि कंपनी के जो पैरामीटर्स हैं वो लगातार डिक्लाइन होते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं, बट कंपनी का जो स्टॉक है उसमें ज़बरदस्त तेज़ी बनी हुई है। तो ये एक ऑपरेटर गेम है जिसमें आप सभी को फंसाया जा रहा है और बहुत से साथी तो ऐसे हैं जो अभी इस जाल में फंस चुके हैं और अब ये स्टॉक जो है यहाँ से, ये बिल्कुल नहीं कोई भी बता सकता कि इसका बॉटम लाइन क्या रहेगा। बस जैसा मैं आपको बार बार अलर्ट कर रहा था, इस स्टॉक में यहाँ से काफ़ी ज़्यादा करेक्शन हमें देखने को मिल सकती है। चलिए अब मैं वो कुछ पैरामीटर्स आपको दिखाऊंगा जिससे आप भी देखने के बाद आपको भी लगेगा कि शायद मेरी बात में कुछ सच्चाई है। तो देखते हैं जी, यहाँ आप देख सकते हैं। सबसे पहले तो आप एक चीज़ देखिए कि इस कंपनी का जो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी है वो दोनों नेगेटिव में चल रहे हैं। और आगे अगर आप बात करेंगे इस कंपनी के जो सबसे इम्पोर्टेंट पैरामीटर होते हैं वो होते हैं कंपनी के जो नंबर्स हैं, वो आप यहाँ मैं आपको दिखा सकता हूँ। देखिए आप यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो सेल हैं, सेल्स जो है कंपनी की पिछले पाँच से सात क्वार्टर्स में कंपनी की सेल जो है बिल्कुल जीरो, कोई कामकाज भी नहीं है। पिछले अभी सितंबर में भी 1.92 करोड़ की ही सेल हुई थी, उससे पहले जून में एक करोड़ की सेल्स हुई थी। और अगर आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि कितना बुरा हाल है इस कंपनी का। कंपनी लगातार जो है लॉस में काम करती हुई दिखाई दे रही है। अगर आप नेट प्रॉफिट के ऊपर जाएंगे तो इस क्वार्टर में तो लास्ट क्वार्टर में अदर इनकम से आप यहाँ देख सकते हैं इनको आठ करोड़ का रिवेन्यू आया था। बट उससे पहले अगर आप देखेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि कंपनी पिछले आठ से दस क्वार्टर से बिल्कुल लॉस में कामकाज करती हुई दिखाई दे रही है। और उसके अलावा उल्टा जो क्या हो रहा है कि शेयर जो है वो भागता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। अगर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी देखोगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि पिछले छः से सात सालों में कंपनी में कुछ भी नहीं है। वहीं अगर आप इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न मैं आपको यहाँ दिखाऊं तो आप देख सकते हैं कंपनी में प्रमोटर्स जो हैं वो 10.91% ही इनकी होल्डिंग्स है। रेस्ट जो होल्डिंग है वो पब्लिक के पास इसमें तकरीबन 90% के करीब जो है इसमें पब्लिक की होल्डिंग बनी हुई है। और अब जो ये तेज़ी लाई जा रही है ये सिर्फ और सिर्फ ऑपरेटर बेस्ड तेज़ी स्टॉक में लाई जा रही है। और मैंने आपको पहले भी अलर्ट किया था, आज फिर अलर्ट कर रहा हूँ, इस कंपनी में इन्वेस्ट करने की बिल्कुल भी मत सोचिए, क्योंकि जो नए इन्वेस्टर्स होते हैं, जो रिटेल इन्वेस्टर्स मार्केट में बिल्कुल नए नए आते हैं, उनको ऐसा लगता है कि ये स्टॉक पिछले छः महीनों में पंद्रह रुपये से तीन सौ तीस तक आ गया तो आगे भी ये यहाँ से तीन सौ तीस से एक हज़ार तक चला जाएगा। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि मैंने आपको पैरामीटर दिखाए जो कंपनी पिछले सात से आठ सालों में लगातार लॉस में कामकाज कर रही है और जिसकी सेल्स जो हैं वो बिल्कुल जीरो के आसपास बनी हुई है, कंपनी में कामकाज ही नहीं हो रहा है, वो कंपनी कैसे ग्रो कर सकती है। तो आप यहाँ खुद समझदार हैं। तो दोस्तों जिन भी साथियों ने अगर कोई इसमें इन्वेस्टमेंट की सोच रहा है तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोग इस कंपनी से दूर रहिए, आपका पैसा फंस सकता है। और जिन साथियों का पैसा फंस चुका है, जिन्होंने शेयर में जो है तेज़ी में जिस जिन्होंने इस शेयर को पकड़ा है, तो अब तो ये देखने लायक होगा कि ये कंपनी यहाँ से सिंगल डिजिट में भी आपको आते हुए दिखाई दे सकती है, डबल डिजिट में तो ये आपको ज़रूर दिखाई देगी जल्द ही आपको ये कंपनी, क्योंकि इसमें ये नहीं पता कि जितनी तेज़ी से इसमें अपर सर्किट्स का खेल चला था उतनी ही ज़्यादा तेज़ी से इसमें लोअर सर्किट्स भी आपको लगने को देखने को मिलेंगे, और जिसकी आज शुरुआत जो है हो चुकी है। तो दोस्तों ये इम्पोर्टेंट अपडेट आपको सभी को देनी थी Alstone Textiles के बारे में। सुझाव ये है कि इस कंपनी से बिल्कुल दूरी बनाकर रखिए, ना ही बोनस और ना ही स्प्लिट, किसी भी लालच में आकर इस कंपनी में नहीं जाना है। और जो साथी फंस चुके हैं तो उनका तो अभी भगवान ही मालिक है। तो दोस्तों ये आपको इम्पोर्टेंट अपडेट Alstone Textiles के बारे में देनी थी। अगर आपको अपडेट अच्छी और हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।